बिग बॉस के घर में अब अली गोनी का जर्णी वीडियो दिखाया गया है अली गोनी ने अपने इस जर्णी वीडियो को देख कर क्या खाया है हम आपको टीवी धमाका के जरीए बताने जा रहे हैं अली गोनी का जर्मी वीडियो बिग बॉस के घर में दिखाया गया जैसे ही उन्हें वीडियो दिखाया गया और जैसे ही वो वीडियो देखकर आए वे वापिस अंदर आए और रुबिना के पास पहुंचे उन्होंने रुबिना को जो कहा उसे सुनकर आप चौक जाएंगे क्या कहा है उन्होंने रुबिना को हम आपको टीवी दमाका पर बताने जा रहे हैं लेकिन अगर आपने हमारे चैनल टीवी दमाका को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिए दरसल अनी गोनी ने जब अपना जर्नी वीडियो देखा उसके बाद जब वे वापस आए और वापस आकर वे रुबिना से बात करते हुए नजर आए उन्होंने रुबिना से कहा कि मैंने अपना जर्नी वीडियो देखा जिसे देख कर मैं बहुत शर्मेंदा हूँ उन्हें इस बात का एषास हुआ कि उन्होंने रुबिना के साथ बहुत गलत किया है शुरू में मैं रुबिना के लिए बहुत बुरा सोचते थे लेकिन रुबिना वाकई में दिल की बहुत साफ है और फिर सारी बाते रुबिना के साथ करते हुए नजर आए उन्होंने इस बात का एहसास भी जाहिर किया कि रुबिना उनके लिए हमेशा से अच्छा ही सोचती थी जब कि उन्होंने हमेशा बुरा सोचा है 25 मिनिट का अली गोनी का जनी वीडियो दिखाया गया और यह वीडियो बहुत ही जादा भावुक कर देने वाला था इस वीडियो में जहां उनके जैस्मीन के साथ बिताए कुछ पलो को दिखाया गया जहां राहुल के साथ बिताए पलो को दिखाया गया वही रुबिना के साथ भी सभी दुरुष्य को दिखाया गया था जिसको देखकर अली गोनी काफी भावुक हो गए उन्होंने रुबिना से इस बात का वाधा भी किया कि वे बाहर जाकर हमेशा उनके दोस रहेंगे और अपना भाई होने का रिष्टा वे निभाएंगे जाहिर सी बात है कि अली गोनी ने जब वीडियो देखा तो वे बहुत ज़्यादा भावुक हो गए और उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि रुबिना हमेशा से ही उनके साथ थी और इसलिए वे ज़र्णी वीडियो देख कर बहुत ज़्यादा भावुक होए और उन्होंने रुबिना से माफी भी मागी आपका अली के इस बात पर क्या कहना है आप क्या सोचते हैं कमेंट ज़रूर कीजिएगा और बिग बॉस की ऐसे ही दमाकेदार और एक्स्क्लूसिव कबरों के लिए बरे रहिए टीवी दमाका के साथ